गुड इवनिंग फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका हमारे study group mission civil services में। मैं आपका दोस्त अभि चौहान एक बार फिर से नए टॉपिक के साथ आया हूँ आप सबके सामने। लेकर आया हूँ अगस्त 2019 का करंट अफेयर्स, और ये मैंने अपनी पिक शेयर करी है आप सबके साथ क्योंकि आज मेरा बर्थडे है, तो सोचा आपके साथ शेयर करूँ। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए, और मैं देख रहा हूँ कि पसंद आ रहा है सबको तो ज़रूर लाइक से सब्सक्राइब करें। और वन के सब्सक्रिप्शन होने के बाद लाइव क्लासेस भी आएंगी, तो गिफ्ट में अगर देना ही चाहते हैं तो सब्सक्रिप्शन बढ़ाएं, वन के प्लस करें, है ना। तो चलिए शुरू करते हैं ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए करंट अफेयर्स 2019 अगस्त का। सबसे पहले प्रमुख राष्ट्रीय घटनाक्रम। चलिए प्रमुख राष्ट्रीय घटनाक्रम अगस्त 2019 में पहला पॉइंट है कि कंपोजिट वाटर मैनेजमेंट इंडेक्स 2.0 है ना। कंपोजिट वाटर मैनेजमेंट इंडेक्स 2.0 जो नीति आयोग जारी करती है, इसमें प्रथम स्थान गुजरात को मिला है, ठीक है। और उत्तर पूर्वी हिमालयी राज्यों में प्रथम स्थान हिमाचल प्रदेश को मिला है और केंद्र शासित प्रदेशों में प्रथम स्थान पुदुचेरी को मिला है। मैं समझ गया। कंपोजिट वाटर मैनेजमेंट इंडेक्स 2.0 जो नीति आयोग जारी करी, इसमें प्रथम स्थान राज्यों में गुजरात को और उत्तर पूर्वी हिमालयी राज्यों में प्रथम स्थान हिमाचल प्रदेश को और केंद्र शासित प्रदेशों की सूची में प्रथम स्थान पुदुचेरी को। अगला पॉइंट है सरल सूचकांक जो ऊर्जा मंत्रालय जारी करता है। सरल मतलब state rooftop solar attractiveness index, है ना, state rooftop solar attractiveness index. इसमें प्रथम स्थान कर्नाटक को मिला है। इसको हिंदी में राज्य छत और आकर्षण सूचकांक भी कहते हैं। सरल को फुल फॉर्म होता है state rooftop solar attractiveness index और राज्य छत सौर आकर्षण सूचकांक। अगला पॉइंट है कि अंगीकार अभियान। इसमें कहता है कि केंद्रीय आवास तथा शहरी मामलों के मंत्रालय इसको जारी करता है, अंगीकार अभियान को, केंद्रीय आवास तथा शहरी मामले के मंत्रालय। इसका उद्देश्य था जल व ऊर्जा संरक्षण, कचरा प्रबंधन, स्वास्थ्य पौधारोपण, स्वच्छता इत्यादि जैसे मुद्दों पर फोकस करना, अंगीकार अभियान का, ठीक है ना। चलिए अगला योजना है आदर्श स्मारक योजना। आदर्श स्मारक योजना जिसको संस्कृति मंत्रालय ने जारी किया। इसका उद्देश्य था ऐतिहासिक इमारतों में आने वाले आगंतुकों को बेहतर सुविधाएं प्रदान करना। नहीं, इसमें नाम से ही पता चल जा रहा है कि आदर्श स्मारक योजना की बात करी जा रही है, तो इसको लाया कौन? संस्कृति मंत्रालय ने। इसका उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य है ऐतिहासिक इमारतों में आने वाले आगंतुकों को बेहतर सुविधाएं प्रदान करना। अगला पॉइंट है कि 5 अगस्त 2019 को केंद्र सरकार ने जम्मू कश्मीर में अनुच्छेद 370 को समाप्त करने का निर्णय लिया। ठीक है ना, समाप्त हो गया है, सबको पता है, कानून भी बन गई है। लेकिन हम लोग अगस्त 2019 का पढ़ रहे हैं तो उस हिसाब से 5 अगस्त 2019 को केंद्र सरकार ने जम्मू कश्मीर में अनुच्छेद 370 को समाप्त करने का निर्णय लिया। इसके अनुसार जम्मू कश्मीर को विधानसभा के साथ तथा लद्दाख को विधानसभा के बिना केंद्र शासित प्रदेश बनाया जाएगा। ध्यान से समझने की बात है, जम्मू कश्मीर में हटेगा तो क्या होगा, जम्मू कश्मीर को विधानसभा के साथ केंद्र शासित प्रदेश बनाया जाएगा। ठीक है, और लद्दाख को विधानसभा के बिना, है ना, केंद्र शासित प्रदेश बनाया जाएगा। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट है कि सर्वोच्च न्यायालय संशोधन, यानी कि न्यायाधीशों की संख्या में संशोधन किया गया था। सर्वोच्च न्यायालय संशोधन विधेयक 2019 को लोकसभा की मंजूरी मिली। यह विधेयक न्यायाधीशों की संख्या 30 से बढ़ाकर 33 करने का प्रावधान करता है। ठीक है, दो बार प्रावधान लिखा गया है तो ये पढ़ना एक ही बार है कि 30 से बढ़कर 33 का प्रावधान करता है और कुल न्यायाधीश हो जाएंगे 34, किसको, मुख्य न्यायाधीश को मिलाकर, है ना। तो सर्वोच्च न्यायालय के बारे में हम लोग जानेंगे। चलिए अगला पॉइंट है कि दिल्ली सरकार ने 200 यूनिट तक मुफ्त बिजली देने का निर्णय लिया। 200 यूनिट तक मुफ्त बिजली देगी दिल्ली सरकार। ठीक है, अगला पॉइंट कि भारत की पहली अंडर वाटर ट्रेन कोलकाता में हुगली नदी के नीचे शुरू की जाएगी। यह सॉल्ट लेक से सेक्टर 5 को हावड़ा मैदान से जोड़ेगी। सॉल्ट लेक सेक्टर 5 को हावड़ा मैदान से जोड़ेगी। कितना टोटल दूरी हो जाएगी, 16 किलोमीटर। ठीक है ना, एक बार फिर से बता दे रहा हूँ कि भारत की पहली अंडर वाटर ट्रेन जो है कोलकाता में हुगली नदी के नीचे शुरू की जाएगी। यह सॉल्ट लेक सेक्टर 5 को हावड़ा मैदान से जोड़ेगी। कुल दूरी होगी 16 किलोमीटर। ठीक है, चलिए अगले पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। अगला पॉइंट है कि पूर्वोत्तर भारत में पहली बार 22वें ई गवर्नेंस राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन शिलोंग में किया गया। पूर्वोत्तर भारत में पहली बार 22वें ई गवर्नेंस राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन शिलोंग में किया गया। अगला पॉइंट है कि जैव ईंधन नीति को लागू करने वाला पहला राज्य राजस्थान बना। जैव ईंधन नीति को लागू करने वाला पहला राज्य कौन बना? राजस्थान। अगला पॉइंट है कि भारत के पहले निजी अंतरिक्ष संग्रहालय का उद्घाटन हैदराबाद में किया गया। ठीक है, इसमें P S L V, Chandrayaan one, G S L V three आदि के मॉडल रखे गए हैं। ठीक है, निजी अंतरिक्ष संग्रहालय का उद्घाटन किया गया। भारत का ना पहला निजी, मतलब पहला भारत का पहला अपना अंतरिक्ष संग्रहालय का उद्घाटन कहाँ किया गया? हैदराबाद में, जिसमें पी एस एल वी मतलब कि polar satellite launch vehicle, Chandrayaan one है ना, चंद्रयान वन और G S L V three आदि के मॉडल रखे गए हैं। ठीक है ना, अगला है कि राष्ट्रीय जनजातीय उत्सव आदि महोत्सव का आयोजन लेह के लद्दाख में किया गया। याद रखिएगा, है ना, राष्ट्रीय जनजातीय उत्सव आदि महोत्सव पूछेगा क्वेश्चन में कि आदि महोत्सव कहाँ मनाया जाता है, तो लेह में। कहाँ? तो लद्दाख, याद रखिएगा, लेह में लद्दाख, लेह के लद्दाख में किया गया, है ना। चलिए अगला, नौ दिवसीय, इसी में बताया जा रहा है कि नौ दिवसीय इस महोत्सव का आयोजन केंद्रीय जनजाति मामले मंत्रालय तथा ट्राइफेड के द्वारा किया गया था ना, ट्राइफेड के द्वारा किया गया था। नौ दिवसीय ये सम्मेलन महोत्सव होता है, कौन सा? आदि महोत्सव, जो लेह के लद्दाख में मनाया गया था और इसका आयोजन केंद्रीय जनजाति मामले मंत्रालय तथा ट्राइफेड के द्वारा किया गया। अगला पॉइंट है कि भारत के प्रथम केंद्रीय केमिकल इंजीनियरिंग व टेक्नोलॉजी संस्थान की स्थापना गुजरात में की जाएगी, जिसका उद्देश्य रसायन उद्योग को बढ़ावा देना है। भारत के प्रथम केंद्रीय केमिकल इंजीनियरिंग व टेक्नोलॉजी संस्थान की स्थापना कहाँ की जाएगी? गुजरात में, जिसका उद्देश्य रसायन उद्योग को बढ़ावा देना है। अगले पॉइंट की ओर बढ़ते हैं कि भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण, है ना, एएसआई ने उड़ीसा में छत्तीस सौ वर्ष पहले की ग्रामीण बस्ती का पता लगाया है। याद रखिएगा, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण जो है उसने कि उड़ीसा में छत्तीस सौ वर्ष पहले की, है ना, तीन हज़ार छः सौ वर्ष पहले की ग्रामीण बस्ती का पता लगाया है। तो ये सब इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, इतनी हिस्ट्री में करंट मिला के इसको पूछ देता है। चलिए अगला पॉइंट है कि केंद्र सरकार ने उनचास सौ करोड़, चार हज़ार नौ सौ करोड़ की कोसी मेची नदी जोड़ो परियोजना जो बिहार में मंजूरी दी, जिससे बाढ़ से राहत मिलेगी, है ना। उत्तरी बिहार में देखते हैं बाढ़ से क्या हालत हो जाती है, है ना, जब कोसी गंडक ये सब में बाढ़ आती है तो। तो केंद्र सरकार ने चार हज़ार नौ सौ करोड़ की कोसी मेची नदी जोड़ो परियोजना बिहार को मंजूरी दी, जिससे बाढ़ से राहत मिलेगी। और अगला पॉइंट है कि गोगाबिल जो गोर गोखुर झील पे है, गोगाबिल, इसको बिहार राज्य का पहला सामुदायिक रिजर्व घोषित किया गया। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बिहार स्पेशल जरूर ध्यान दें कि गोगाबिल जो है गोखुर झील में है, इसको बिहार का राज्य का पहला सामुदायिक रिजर्व घोषित किया गया है। तो ये थे प्रमुख राष्ट्रीय घटनाक्रम। अब हम लोग ध्यान देंगे प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम। तो इसमें देखते हैं अगस्त 2019 में प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम में क्या है। पहला है, पहला पॉइंट है कि हाल ही में जारी वाटर स्ट्रेस इंडेक्स, है ना, मतलब डब्ल्यू एस I के अनुसार देश के 20 बड़े शहरों में से 11 जल संकट की खतरनाक स्थिति का सामना कर रहे हैं। ठीक है ना, कितने? 20 बड़े शहरों में से 11 जल संकट की खतरनाक स्थिति का सामना कर रहे हैं। इस इंडेक्स में भारत को विश्व के छियालीसवें सबसे अधिक जोखिमपूर्ण देश किसके हिसाब से, तो जल संकट के संदर्भ में, ठीक है ना, के रूप में सूचीबद्ध किया गया है। भारत के 20 बड़े शहरों में से 11 अत्यधिक जोखिम है, मतलब एक्सट्रीम रिस्क वाली श्रेणी में, और सात शहर जो है उच्च जोखिम मतलब हाई रिस्क वाली श्रेणी में शामिल है। इसे risk analytics firm very simple craft संस्था द्वारा जारी किया गया। एक बार फिर से समझ लेते हैं हम लोग कि हाल ही में जारी वाटर स्ट्रेस इंडेक्स मतलब डब्ल्यू एस I के अनुसार देश के 20 बड़े शहरों में से 11 जल संकट की खतरनाक स्थिति का सामना कर रहे हैं। इस इंडेक्स में भारत को विश्व के छियालीसवें सबसे अधिक जोखिमपूर्ण देश जल संकट के संदर्भ में सूचीबद्ध किया गया है। भारत के 20 बड़े शहरों में से 11 जो हैं वो अत्यधिक जोखिम मतलब एक्सट्रीम रिस्क वाली श्रेणी में और सात शहर जो है वो उच्च जोखिम हाई रिस्क वाली श्रेणी में शामिल है। इसे risk analytics firm very simple craft संस्था द्वारा जारी किया गया। अगला पॉइंट है कि नीदरलैंड ने सार्वजनिक स्थानों पर बुर्का और नकाब पहनने पर प्रतिबंध लगाया। ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट पॉइंट, 25 वर्षों में पहली बार यूएसए ने चीन को करेंसी मैनी हाँ करेंसी मैनिपुलेटर मतलब कि मुद्रा जोड़ तोड़ के रूप में चिन्हित किया है। 25 वर्षों में पहली बार ऐसा हुआ है, तो ये थोड़ा सा इम्पोर्टेंट है। जितना भी टॉपिक्स में मैं हर टॉपिक्स में जो भी पॉइंट लाता हूँ इम्पोर्टेंट ही रहता है मैक्सिमम, और सबको पसंद आता है, आप सबको बहुत अच्छा लगता है कि मुझे कि ये हेल्पफुल मेरी वीडियो आप सबके लिए हो रही है। तो चलिए फिर से एक बार बताते हैं कि 25 वर्षों में पहली बार यूएसए ने चीन को मुद्रा जोड़ तोड़ के रूप में चिन्हित किया है। अगला पॉइंट है कि हाल ही में अमेजॉन के जंगलों में आग लगने की खबर आई थी, है ना, जिसे बुझाने के लिए जी सेवन देशों द्वारा ऑपरेशन ग्रीन ब्राज़ील चलाया गया था। कौन सा ऑपरेशन, यही क्वेश्चन पूछेगा कि कौन सा ऑपरेशन चलाया गया था, तो ऑपरेशन ग्रीन ब्राज़ील, और किनके द्वारा, तो जी सेवन देशों द्वारा। और यह कुल नौ देशों में फैला है तथा इसे विश्व का फेफड़ा भी कहा जाता है। चलिए अगला पॉइंट है कि यूएनसीसीडी यानी कि हाँ यूएनसीसीडी के कॉप फोर्टीन का आयोजन ग्रेटर नोएडा में किया गया किया जाएगा, जिसमें 200 से अधिक देश हिस्सा लेंगे। ठीक है ना। यूएनसीसीडी के कॉप फोर्टीन का आयोजन ग्रेटर नोएडा में किया जाएगा, जिसमें 200 से अधिक देश हिस्सा लेंगे, है ना। चलिए फिर क्या है, यूएनसीसीडी, इसका फुल फॉर्म होता है United Nations Convention to Combat Desertification. याद रखिएगा यूएनसीसीडी का होता है कि United Nations Convention to Combat Desertification के कॉप फोर्टीन का जो आयोजन है उसका ग्रेटर नोएडा में किया जाएगा, जिसमें दो सौ से अधिक देश हिस्सा लेंगे। चलिए ये था प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम। अब हम लोग पढ़ेंगे प्रमुख आर्थिक घटनाक्रम। प्रमुख आर्थिक घटनाक्रम अगस्त 2019 में क्या है, इसमें पहला पॉइंट है कि विश्व बैंक ने वर्ष 2018 में भारत को विश्व की सातवीं बड़ी अर्थव्यवस्था बताया।
है ना। दो हज़ार चौबीस पच्चीस तक लक्ष्य की है, अभी पांचवी है, आपको पता है। तो विश्व बैंक ने वर्ष 2018 में भारत को विश्व की सातवीं बड़ी अर्थव्यवस्था बताया। प्रथम यूएसए बीस दशमलव पाँच ट्रिलियन डॉलर और भारत सातवां है दो दशमलव सात तीन ट्रिलियन डॉलर। अभी इक्कीस दशमलव कुछ हो गया है ट्रिलियन डॉलर अमेरिका का और भारत का और बड़ा है, और भारत पांचवा हो गया है, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। जे वाई एस के बैंक डेनमार्क जो है ऋण लेने के लिए प्रभावी रूप से एक वर्ष में उधारकर्ताओं को जीरो दशमलव पाँच प्रतिशत भुगतान करेगा, ठीक है ना। जो जैस के बैंक डेनमार्क है, डेनमार्क में है, ऋण लेने के लिए प्रभावी रूप से एक वर्ष में उधारकर्ताओं को जीरो दशमलव पाँच प्रतिशत भुगतान करेगा। डेनमार्क के इस बैंक ने दुनिया का पहला नकारात्मक ब्याज दर बंधक शुरू किया है, इसलिए इंपॉर्टेंट लगता है थोड़ा सा, तो आप सबके साथ शेयर करा। चलिए अगला पॉइंट है कि नकारात्मक ब्याज दरों का प्रभावी रूप से मतलब है कि एक बैंक अपने हाथों से पैसे लेने के लिए एक उधारकर्ता का भुगतान करता है, इसलिए वे ऋण की तुलना में कम वापस भुगतान करते हैं। समझने वाली बात है कि कह दिया मैंने कि चलिए जैसके बैंक जो डेनमार्क में है वो ऋण लेने के लिए प्रभावी रूप से एक वर्ष में उधारकर्ताओं को जीरो दशमलव पाँच प्रतिशत भुगतान करेगा। डेनमार्क के इस बैंक ने दुनिया का पहला नकारात्मक ब्याज दर बंधक शुरू किया है। तो इसका मतलब समझिए कि नकारात्मक ब्याज दरों का प्रभावी रूप से यह मतलब है कि एक बैंक अपने हाथों से पैसे लेने के लिए एक उधारकर्ता का भुगतान करता है, इसलिए वे ऋण की तुलना में कम वापस भुगतान करते हैं। अब हम लोग देखेंगे रक्षा विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी। चलिए इसमें देख लेते हैं। अगस्त दो हज़ार उन्नीस में जो पॉइंट है रक्षा विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी में वो क्या है। इसमें पहला पॉइंट है कि फिफ्थ मतलब कि पांचवी आर्मी स्काउट मास्टर्स प्रतियोगिता 2019 जिसका आयोजन हुआ राजस्थान के जैसलमेर में, और विजेता देश भारत ही है, जिस और इसमें कुल उपस्थित होने वाले देश आठ थे। ठीक है, पांचवी आर्मी स्काउट मास्टर्स प्रतियोगिता 2019 जो राजस्थान के जैसलमेर में करी गई, इसका विजेता भारत है कुल आठ देशों में, है ना। चलिए अगला पॉइंट है कि दुनिया की पहली अल्ट्रा फास्ट हाइपरलूप परियोजना स्थापित करने के लिए भारत सरकार द्वारा महाराष्ट्र को 10 बिलियन डॉलर प्रदान किया गया। ठीक है, यह परियोजना महाराष्ट्र को पुणे से जोड़ेगी। क्या पॉइंट कि दुनिया की पहली अल्ट्रा फास्ट हाइपरलूप परियोजना स्थापित करने के लिए भारत सरकार महाराष्ट्र को कितना दिया? दस बिलियन डॉलर प्रदान किया भारत सरकार ने। और यह परियोजना महाराष्ट्र को पुणे से जोड़ेगी। अगला पॉइंट है कि रूस ने विश्व का पहला तैरता हुआ परमाणु संयंत्र अकाडेमिक लोमोनोसोव लॉन्च किया। ठीक है, अकाडेमिक लोमोनोसोव लॉन्च किया किसने? तो रूस ने, विश्व का पहला तैरता हुआ परमाणु संयंत्र। अगला पॉइंट है कि शाहीन एट है ना, मतलब शाहीन आठवां वायुसेना अभ्यास चीन एवं पाकिस्तान के बीच संपन्न हुआ है ना। और शाहीन जो है पाकिस्तान का युद्धमारक किए है, आपको पता होगा। शाहीन आठ जो है वायुसेना अभ्यास चीन एवं पाकिस्तान के बीच संपन्न हुआ। अगला पॉइंट है एकीकृत युद्ध समूह मतलब इंटीग्रेटेड बैटल ग्रुप्स गठित करने की घोषणा भारतीय सेना द्वारा किया गया, जिसका उद्देश्य युद्ध में बेहतर प्रदर्शन एवं दुश्मन पर त्वरित आक्रमण करना है। ठीक है, अगला पॉइंट है कि रूस ने फेडोर नामक रोबोट को अंतरिक्ष स्टेशन में भेजा। किसको? फेडोर नामक रोबोट को। किसने भेजा? रूस ने अंतरिक्ष स्टेशन में। ठीक है ना, याद रखना हो कि एक क्वेश्चन पूछ देगा कि रूस ने एक रोबोट को अंतरिक्ष स्टेशन में भेजा था जिसका नाम क्या था, तब फेडोर, है ना। चलिए अगला पॉइंट है कि फ्रैंकी जैपाटा जो फ्रांस में है, इसने जेट संचालित होवर बोर्ड पर इंग्लिश चैनल को पार करने का रिकॉर्ड बनाया है। फ्रांस के हैं फ्रैंकी जैपाटा जी, जिन्होंने जेट संचालित है होवर बोर्ड पर इंग्लिश चैनल को पार करने का रिकॉर्ड बनाया। चलिए एक बार फिर से कवर कर लेते हैं टोटल प्रमुख राष्ट्रीय घटनाक्रम में। मैं आप लोगों को बताया था कि composite water management index 2.0 NITI Aayog जारी कर किया इसको। इसमें राज्यों में प्रथम स्थान गुजरात, उत्तर पूर्वी हिमालयी राज्यों में प्रथम स्थान हिमाचल प्रदेश, है ना। केंद्र शासित प्रदेशों की सूची में प्रथम स्थान पुदुचेरी को। अब है सरल, मतलब कि state rooftop solar attractiveness index, मतलब राज्य छत और आकर्षण सूचकांक ऊर्जा मंत्रालय द्वारा जारी किया जाता है। प्रथम स्थान कर्नाटक को मिला है। अब अगला पॉइंट है कि अंगीकार अभियान केंद्रीय आवास तथा शहरी मामलों के मंत्रालय द्वारा जारी चलाया गया। उद्देश्य इसका रखा गया कि जल एवं ऊर्जा संरक्षण, कचरा प्रबंधन, स्वास्थ्य पौधारोपण, स्वच्छता इत्यादि जैसे मुद्दों पर फोकस करना। फिर अगला पॉइंट था आदर्श स्मारक योजना, जो संस्कृति मंत्रालय द्वारा चलाया गया। इसका उद्देश्य था कि ऐतिहासिक इमारतों में आने वाले आगंतुकों को बेहतर सुविधाएँ प्रदान करना। अगला पॉइंट था कि 5 अगस्त 2019 को केंद्र सरकार ने जम्मू कश्मीर में अनुच्छेद 370 को समाप्त करने का निर्णय लिया। इसके अनुसार जम्मू कश्मीर को विधानसभा के सहित तथा लद्दाख को विधानसभा रहित केंद्र शासित प्रदेश बनाया जाए, है ना।
सर्वोच्च न्यायालय मतलब संशोधन विधेयक 2019, मतलब कि इसको ये भी कह सकते हैं कि सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या संशोधन विधेयक 2019 को लोकसभा की मंजूरी मिली। यह विधेयक, इस विधेयक से करा गया कि चलिए न्यायाधीशों की संख्या 30 से बढ़ाकर 33 कर दी गई और कुल न्यायाधीश हो गए 34, मुख्य न्यायाधीश को मिलाकर, है ना। अगला पॉइंट है था कि दिल्ली सरकार ने 200 यूनिट तक मुफ्त बिजली देने का निर्णय लिया। भारत की पहली अंडर वाटर ट्रेन कोलकाता में हुगली नदी के नीचे शुरू की जाएगी। यह सॉल्ट लेक सेक्टर 5 को हावड़ा मैदान से जोड़ेगी। कुल दूरी 16 किलोमीटर होगी इसकी, है ना। आगे बढ़ते हैं कि पूर्वोत्तर भारत में पहली बार 22वें ई गवर्नेंस राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन शिलोंग में किया गया। अगला पॉइंट है कि जैव ईंधन नीति को लागू करने वाला पहला राज्य राजस्थान बना, है ना। भारत के पहले निजी अंतरिक्ष संग्रहालय का उद्घाटन हैदराबाद में किया गया। इसमें P S L V, Chandrayaan one, G S L V three आदि के मॉडल रखे गए हैं, है ना। अगला पॉइंट है कि राष्ट्रीय जनजातीय उत्सव आदि महोत्सव का आयोजन लेह लद्दाख में किया गया और यह चलता है 9 दिन, जिसका आयोजन केंद्रीय जनजाति मामलों मंत्रालय तथा ट्राइफेड के द्वारा किया गया, है ना। फिर है भारत के प्रथम केंद्रीय मैकेनिकल इंजीनियरिंग व टेक्नोलॉजी संस्थान की स्थापना गुजरात में की जाएगी, जिसका उद्देश्य रसायन उद्योग को बढ़ावा देना है। फिर था कि भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने उड़ीसा में 3600 वर्ष पहले की ग्रामीण बस्ती का पता लगाया। केंद्र सरकार ने 4900 करोड़ की कोसी मेची नदी जोड़ो परियोजना मतलब बिहार को मंजूरी दी, जिससे बाढ़ से मिले राहत मिलने लगी। फिर है गोगाबिल, जो कि गोकुल झील पे है, उसको बिहार राज्य का पहला सामुदायिक रिजर्व घोषित किया गया। याद रखिएगा गोगाबिल जो रिजर्व है इसको बिहार राज्य का सामुदायिक रिजर्व घोषित किया गया या गोकुल झील के ऊपर है। तो राष्ट्र प्रमुख राष्ट्रीय घटना के बाद अब हम लोग पढ़ेंगे प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम। इसमें अगस्त 2019 में पहला पॉइंट था कि हाल ही में जारी वाटर स्ट्रेस इंडेक्स मतलब डब्ल्यू एस I के अनुसार देश के 20 शहरों में 11 शहर जल संकट की खतरनाक स्थिति का सामना कर रहे हैं। इस इंडेक्स में भारत को विश्व के 46वें सबसे अधिक जोखिमपूर्ण देश जल संकट के हिसाब से, है ना, सूचीबद्ध किया गया है। भारत के 20 बड़े शहरों में से 11 अत्यधिक जोखिम वाली यानी कि एक्सट्रीम रिस्क वाली श्रेणी में और 7 शहर जो है उच्च जोखिम मतलब कि हाई रिस्क वाली श्रेणी में शामिल है। इसे risk analytics firm very simple craft संस्था द्वारा जारी किया गया। अगला पॉइंट है कि नीदरलैंड ने सार्वजनिक स्थानों पर बुर्का और नकाब पहनने पर प्रतिबंध लगा दिया, ठीक है ना। अगला पॉइंट है कि 25 वर्षों में पहली बार यूएसए ने चीन को करेंसी मैनिपुलेटर मतलब कि मुद्रा जोड़ तोड़ के रूप में चिन्हित किया।
फिर था कि हाल ही में अमेज़न के जंगलों में आग लगाने की खबर आई, सॉरी लगने की खबर आई, जिसे बुझाने के लिए जी सेवन देशों द्वारा ऑपरेशन ग्रीन ब्राज़ील चलाया गया। यह कुल नौ देशों में फैला है तथा इसे विश्व का फेफड़ा कहा जाता है। अगला है कि यूएनसीसीडी के कॉप फोर्टीन का आयोजन ग्रेटर नोएडा में किया जाएगा, जिसमें 200 से अधिक देश हिस्सा लेंगे। फिर हम लोग पढ़ेंगे प्रमुख आर्थिक घटनाक्रम। इसका पहला पॉइंट है कि विश्व बैंक ने वर्ष 2018 में भारत को विश्व की सातवीं बड़ी अर्थव्यवस्था बताया था और प्रथम यूएसए को रखा गया था उस टाइम बीस दशमलव पाँच ट्रिलियन डॉलर, अब भारत के पास दो दशमलव सात ट्रिलियन थ्री ट्रिलियन डॉलर है ना। फिर जो एस के बैंक डेनमार्क में जो है, ये थोड़ा सा समझने वाली बात थी, वहाँ भी मैंने दोहराया था, फिर देखूंगा, दोहराता हूँ कि ध्यान से समझिए कि <clears throat> इसने क्या किया कि ऋण लेने के लिए प्रभावी रूप से एक वर्ष में उधारकर्ताओं को जीरो दशमलव पाँच प्रतिशत भुगतान करेगा, ठीक है। फिर डेनमार्क को इस बैंक ने दुनिया का पहला नकारात्मक ब्याज दर बंधक शुरू किया है। नकारात्मक ब्याज दरों का प्रभावी रूप का मतलब ये है कि एक बैंक अपने हाथों से पैसे लेने के लिए एक उधारकर्ता का भुगतान करता है, इसीलिए वे ऋण की तुलना में कम वापस भुगतान करते हैं, ठीक है। अब है रक्षा विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी, है ना, रक्षा विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी। इसमें पहला पॉइंट है कि पांचवी आर्मी स्काउट मास्टर्स प्रतियोगिता जो हुई, इसका आयोजन किया गया था राजस्थान के जैसलमेर में। इसमें कुल आठ देशों ने भाग लिया, जिसका विजेता भारत बना, है ना। <clears throat> फिर अगला पॉइंट था कि दुनिया की पहली अल्ट्रा फास्ट हाइपरलूप परियोजना स्थापित करने के लिए भारत सरकार द्वारा महाराष्ट्र को 10 बिलियन डॉलर प्रदान किया गया। यह परियोजना महाराष्ट्र को पुणे से जोड़ेगी। फिर अगला पॉइंट था कि रूस ने विश्व का पहला तैरता हुआ परमाणु संयंत्र अकाडेमिक लोमोनोसोव लॉन्च किया। इसके बाद का पॉइंट था कि शाहीन आठवीं वायुसेना अभ्यास जो है, मतलब शाहीन आठ वायुसेना अभ्यास चीन एवं पाकिस्तान के बीच संपन्न हुआ। अगला पॉइंट था कि एकीकृत युद्ध समूह यानी कि इंटीग्रेटेड बैटल ग्रुप्स गठित करने की घोषणा भारतीय सेना द्वारा किया गया, जिसका उद्देश्य युद्ध में बेहतर प्रदर्शन एवं दुश्मन पर त्वरित आक्रमण करना है। अगला पॉइंट कि रूस ने फेडोर नामक रोबोट को अंतरिक्ष स्टेशन में भेजा। फिर अंतिम पॉइंट ये है कि फ्रेकी जैपाटा जो कि फ्रांस के रहने वाले हैं, इन्होंने जेट संचालित होवर बोर्ड पर इंग्लिश चैनल को पार करने का रिकॉर्ड बनाया। ये था अगस्त 2019 का करंट अफेयर्स। तो मैं डेली आप सबके लिए करंट अफेयर्स लाऊंगा, ऐसा कोशिश कर रहा हूँ, ताकि बीपीएससी एग्ज़ाम से पहले आप सबको टोटल बीस महीने का जो करंट अफेयर्स मैंने कहा है वो करा दूँ। मैं आप सबको फिर से याद दिला दूँ कि प्लेलिस्ट में जाएंगे तो वहाँ मार्च 2019 से करंट अफेयर्स मिलेंगे और मैं BPSC एग्ज़ाम तक करंट अफेयर्स आप सबको बताऊंगा। इंपॉर्टेंट टॉपिक आएंगे, दरोगा वाले भी कर सकते हैं, RO/ARO मतलब STATE PSC भी कर सकते हैं। तो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब शेयर कमेंट ज़रूर करें। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।